सो वेलकम गाइज मैं आम है शोभीक आप सभी को स्वागा थे वन मिलियन गैजेट में तो गाइज मैंने जब वादा किया था कि टॉप फाइब का एक कमपरजन वीडियो लाऊंगा वीडियो फाइनली आ गया है तो जो मैं वादा करता हूं वीडियो इस चैनल में देखने को मिल जाता है यहां पर जितना भी यारफोन से यह मैंने अपनी खुद के पैसे से पर्चेस किया है तो यहां पर कोई भी वायस प्रिव्यू और बायास्ट ओपेनियन नहीं रहेगा और अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगे अगर आप इस चैनल पर नहीं हो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना यह बहुत ही मैनात का काम है मुझे पता है बट हजारों में लोग वीडियो देखता है उन में से इत्त उन यह फोन को मैं यह पर हाइलाइट कर देता हूं यह पर है रियल्मी बर्ड्स वायलेस ओपो एंको एंट बुलेट वायलेस जेट और जी लिनोबो ही 15 लिनोबो ही 16 ओके तो पहले इन पाच यह पोन की ऑडियो क्वालिटी के बारे में बात कर लेते हैं पिर इनकी कर चवेस म कर दोफाने यह थे च entries क behaviour जो फेल्षट हो गया एंडर बेस एक तो बैत्र अ क्वालेस की इसकी साउंट्स और म्यूजिक की बात क्या जाए यह बहुत ही प्रनाॉंस्ट अब इसमें मिसिंग है अब Realme Birds Wireless की bass, mids, highs and instrumental sounds background music की rating देख लेते हैं bass 9 out of 10, mids 8.5 out of 10, highs 8 out of 10, instrumental sounds and background music 8 out of 10 अब अगर आपको soothing bass के साथ good vocal, good background music, instrumental sounds को experience करना है then I will suggest go for OnePlus Bullet Z, इसका जो overall music का quality है, बहुत ही अच्छा है इसका जो bass quality है, ऐसा नहीं कि बहुत ही heavy, punchy bass है, इसका bass बहुत ही smooth, punchy experience देता है आपको इसका bass मुझे बहुत ही अच्छा लगा है, और इसका जो vocals है, वो भी बहुत ही सही है मैं बताओंगा OnePlus ने बहुत ही अच्छा home work किया है अपने vocal quality में इसका जो tribles है, जो highs है, वो मुझे उतना कुछ खास नहीं लगा है इसका जो quality है, जो थोरा सा missing लगा है, pronounced है, but quality थोरा सा missing है but background and instrumental sounds में भाई, excellent quality है so I will suggest you, if you are a true music lover, go for this earphone अब यहाँ पर OnePlus Bullet Z का rating देख लेते है, bass piece को मिलती है 8.5, in mids it gets 9 out of 10, highs 8.5 out of 10, in instrumental sounds and background music it gets 9 out of 10 अब भाई, best of the best के बाड़े में बात करते है, I mean Oppo Enco M31 इसका जो lows and bass का quality है, इसमें quality है, but punch थोरा सा missing है अगर आप heavy punchy bass वाला music पसंद करते हो, अगर आप bass गाए हो, then maybe आपको उतना पसंद ना आए but इसमें एक mode है, जहाँ पर multifunctional button को आप double click करके इसमें bass mode को active कर सकते हो, हाँ, bass mode active करने पर इसका bass थोरा सा heavy हो जाता है but यह उतना punch नहीं gain करता है, यह जो overall music है उसमें थोरा सा ज्यादा vibration add करता है तो मैं बताऊंगा bass का punch है तो थोरा सा missing है, अगर OnePlus का bass इसमें अगर मिल जाता तो बहुत ही अच्छा होता but bass को छोड़के इसका जो vocal quality है, जो mids का quality है, जो highs, treble का quality है even background music instrumental sounds भाई, excellent है, God level है भाई, I mean अगर OnePlus का bass and इसका overall music quality अगर एक किया जाता तो I will say, Bluetooth earphones में one of the best earphone बन जाता, I mean 4000 या 5000 के अंदर, medicinely एक one more का true wireless earbud use कर रहा हूं बहुत ही expensive earphone है, उससे भी audio quality अच्छा है, and इसका music quality तो भाई, अच्छा होना ही है, क्योंकि इसमें आपको मिल जाता है Sony का technology, Sony का LDAC high-res audio technology मिल जाता है यह LDAC क्या है, high-res audio क्या है, यह मैंने detail में explain किया है, full review video में उपर i button के link के video का, जाके देख लेना आपको समझ आया जाएगा and LDAC support के लिए आपकी device में Android Oreo 8.1 and उसके अबब जो Android version है और आयना चाहिए, तो यह ध्यान पर रखना अब OPPO M31 का ratings चेक कर लेता है, बेस में इसको मिला है normal mode पे 8 out of 10 and बेस mode active करने पर इसको मिला है 8.5 out of 10 in mids and vocals it gets 9.5 out of 10, in highs and treble it gets 9 out of 10, instrumental sounds, background music it gets 9 out of 10 अगर आप कम price में अच्छा audio quality experience करना चाहता हो तो यहां पर आपके लिए 2 option है, एक है Lenovo HE 15 and Lenovo HE 16 अब OPPO Realme and OnePlus के बड़ा बार तो नहीं होगा इन दोनों का audio quality क्योंकि इन दोनों का price भी बहुत ही कम है और उन तिनों का price भी बहुत ही जादा है तो अगर आप cheap solution चाहता हो तो इन दोनों में से किसी एक को choose कर सकता हो Lenovo HE 15 का overall audio quality बहुत ही अच्छा है इसका vocals, trubles, highs, instrumental sounds बहुत ही अच्छा है हाँ bass थोरा सा lacking ही इसमें अगर आप पंची bass पसंद करते हो then don't go for this earphone अगर आपको पंची bass चाहिए then मैं बताऊंगा select Lenovo HE 16 इसका bass quality बहुत ही अच्छा है but again यह पर जो vocals है जो trubles है जो instrumental sounds है थोरा सा muted है so overall good audio quality के लिए मैं बताऊंगा go for this earphone अगर आपको bass heavy music पसंद है then select HE 16 and यह पर हर एक earphones का हर एक color variant के अनुसा नीचे description पर link है वहाँ से जाके आप current pricing भी चेक कर सकते हो even चाहो तो आप purchase भी कर सकते हो अब build quality and fittings के बाड़े में बात किया जाए तो build quality में Oppo and Realme सबसे आगे है आपर material में plastic, metal and rubberized material यूज किया गया है whereas OnePlus में पूरा आपको सब कुछ में आपको plastic and rubberized material देखने को मिलता है whereas Lenovo की दोनों earphones में आपको metal and plastic का use देखने को मिल जाता है अब इन पांच earphones की build quality को लेके उतना headache रखने की कोई ज़रूरत नहीं है अच्छा है build quality पांच earphones का fittings के मामले में Okuo Enco M31 and Lenovo H15 fantastic है इनका earphones का design है बहुत ही छोटा है कान में easily fit भी हो जाता है even कान से बाहर भी निकाल के नहीं आता है पूरा जो earphones कान के अंदर ही fit रहता है then in second position Lenovo H16 and Realme Buds wireless यहां पर आपको एक hook option भी मिल जाता है जो आपके कान में extra grip भी provide करता है and यह fittings के मामले में second position पर है now OnePlus Bullet Z की fittings में भाई कोई problem नहीं है but इसका जो earpiece का design यह थोड़ा सा अजीब type का है प्लब थोड़ा सा portion कान से बाहर निकल के आता है and भाई अगर आप normal use करते हो तो कोई problem नहीं है अगर आप sidewise ऐसे लेखते हो तो यह थोड़ा सा ब्लॉक हो जाता है और कान में थोड़ा सा problem होता है अब यह पर button features की बात किया जाए तो पांचोई earphones में आपको तीन common buttons देखने को मिल जाता है multifunctional button जिसने आप call cut and receive कर सकते हो music को pause and play कर सकते हो music को forward कर सकते हो Google Assistant को active कर सकते हो इवन अब OPPO में base mode को active कर सकते हो यह कुछ extra features है और आपको volume up and down का भी button मिल जाता है यह सब में common है but base mode यह पर OPPO में एक extra feature है but यह पर OnePlus में एक extra button देखने को मिल जाता है जिससे आप multiple device में connection switch कर सकते हो यह feature आपको OPPO में भी देखने को मिल जाता है अब यह पर design में और एक बहुत important चीज़े हैं आपको हर एक earphones में sweat and water resistant design देखने को मिल जाता है so gym and sports activities के दौरान आप RAM से use कर सकते हो by the way जो rating है और Realme में आपको मिलती है IPX4 whereas बाकी और जो चार earphones में आपको IPX5 certified मिलता है so वो थोड़ा सा better है और एक important चीज़ आपको हर एक earphones के ear cup के पीछे magnet option मिल जाता है but इस magnet का कुछ feature भी है like आप music को pause कर सकते हो आप device में connect कर सकते हो but यह जो feature से यह आपको नहीं मिलेगा उस magnet से आप बस ओ दो ear cups को connect कर सकते हो music को pause भी नहीं कर सकते हो even आप device में connect भी नहीं कर सकते हो उसके लिए आपको जो dedicated button है multifunctional button है उसको long press करके उसको turn on करना है तब जाके ओ device में connect होगा और उसको single press करने पर music को pause कर सकता है but यह पर one plus oppo and realme में ऐसा कोई dedicated switch नहीं है जिससे अब device को turn on कर सकते हो बस उस magnet को आपको detach करना है और turn on हो जाएगा magnet को attach करने पर turn off हो जाता है और यह पर Bluetooth connection हो भी बहुत है hassle free है बस उसको detach करना है आपके phone के साथ एक second के अंदर connect हो जाता है but एक बार यह earphones आपके smartphone के साथ Bluetooth के थुरू connect हो जाए उसके बाद भाई कोई problem नहीं है 10 meter range के अंदर आपको connection में कोई भी problem नहीं मिलेगा अब charging port, charging time and battery backup की बात किया जाए तो Oppo and OnePlus में आपका Type-C port देखना को मिल जाता है OnePlus और भी ज्यादा fast charge support करता है अब तो 30 watt तक का charging support करता है इवन यह पर बैटरी backup है वह इंसेन है यह पर आपको 20 घंटे का battery backup मिल जाता है in real life मेंने at a stretch 20 घंटे यूज नहीं किया है but दो दिन तक का मैंने heavy use किया है तब भी इसमें 30% battery remaining था बैटरी backup है उतना कुछ खास नहीं है ब्रैंट यहां पर क्लेम करते है without LDAC 12 hours and without 8 hours but in real life usage मैंने LDAC को turn on करके यूज किया है और मुझे उतना कुछ खास battery backup मुझे नहीं मिला था around 6-7 hours तक का मुझे battery backup मिला था so अगर आप घर पर यूज करते हो तो ठीक है but long tour पर जाओगे तो आपको और बैंक की जहुरत है realme but wireless and Lenovo HE 15 में मुझे अच्छा खासा battery backup मिला brand claim करते है 12 hours तक का battery backup Lenovo में मुझे 9-10 घंटे तक का मिला था whereas realme में मुझे और जादा मिला था 10-11 घंटे तक का for example Lenovo HE 16 में battery backup सबसे घटिया है यह पर मुझे around 4 hours तक का battery backup मिला है brand claim करते है 6 hours but मुझे 4 hours तक का मिला है now call quality and microphone quality की बात कि आए जाए तो oneplus and realme में कोई भी microphone में आपर problem नहीं है microphone एकदम first class है यह पर opposite side से कोई भी गालिया नहीं पड़ेगा और कोई भी complaints सुनने को नहीं मिलागा कि भाई सुनाई नहीं देड़ा है जोर से बता ऐसा कोई भी complaints नहीं मिलेगा यहां पर लिनोबो का दोनों एरफोन थोरा सा प्राइस कम है इसका microphone quality उतना कुछ खास नहीं है तो opposite side से आपको घालिया पड़ सकता है अब यहां पर जो final question है यहां पर जो अडियो response है जो latency हो बहुती कम होने वाला है बहुती fast response मिलने वाला है यहां पर Oppo Enco M31 में आपको LDAC को देखना को मिल जाता है जिसके करान यहां पर जो response time है बहुती fast है I mean latency हो बहुती कम है यहां पर Oppo Enco M31 के उपर मैंने जो लास्ट दो वीडियो अपलोड किया था अपर मुझे दो कमेंट्स देखने को मिला है कि मुझे PUBG में उतना fast response नहीं मिल रहा है तो make sure LDAC को option है और आपकी device में LDAC का सही तरह किसे support रहना चाहिए अगर यह दो चीज ठीक है में भी आपका जो Oppo Enco M31 एरफोन है में भी उसमें problem रह सकता है आप एक replacement कर लो उसका तो बैतर होगा अब यहां पर जो बाकी 4 एरफोन से वह भी PUBG के लिए सही है यहां पर आपको Oppo की तरह उतना low latency नहीं मिल गा पर response time ठीक ठाक है मैं आपको स्क्रीन पर प्रूब दिखा देता हूँ आप लोग खुद से देख लो अब गाइज यहां पर final verdict दिया जाए तो अगर आपको excellent audio quality चाहिए great fittings चाहिए great build quality चाहिए PUBG में low latency चाहिए for sure go for Oppo Enco M31 इसका भाई audio quality excellent है so I will keep this in first position then in second place आपको अच्छा audio quality चाहिए great battery backup चाहिए excellent charging speed चाहिए second position पर है one plus bullet Z then in third position आपको तो पता है realme birds wireless इसका build quality excellent है style भी बहुत ही unique है even इसमें आपको मिल जाता है excellent bass अगर आप true bass level हो you can go for this earphone then in fourth position फुरा सा कम price में अगर आप option ढून रहा हो then go for Lenovo HE 15 इसका overall audio quality बहुत ही अच्छा है but आपको कम price में अच्छा audio quality चाहिए go for Lenovo HE 15 then in fifth place you know Lenovo HE 16 इसका base quality बहुत ही अच्छा है इसका price भी बहुत ही कम है तो गाइस मैंने इस वीडियो में जितने भी एरफोंस को मेंशेंड किया है हड़ेक एरफोंस का different color variants का नुसर नीचे description के link डाल दिया है वह से जाके आप current pricing भी चेक कर सकते हो even चाहो तो आप purchase भी कर सकते हो